प्रत्येक देश के ना दो पंख होते हैं, एक स्त्री और दूसरा पुरुष। देश की उन्नति एक पंख से उड़ान भरने पर नहीं हो सकती। सबसे मजबूत और सुंदर समाज वही होता है जहाँ स्त्रियों को सम्मान के लिए संघर्ष नहीं करना पड़ता। अगर समाज आपके चेहरे को देखकर आपको सम्मान देता है ना, तो समझ जाइए आपका चेहरा नहीं वो समाज बुरा है। अपना ताज खुद खरीदने की हैसियत बनाओ ताकि इज्जत पाने के लिए किसी के आगे मोहताज ना होना पड़े। तो चलिए आज के दिन की शुरुआत करती हूँ इसी पॉजिटिव थॉट के साथ। नमस्कार, आदाब, खमा गड़ी वड़कम एंड सत श्री अकाल। मैं Rekha आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने न्यू ब्लॉग में। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ मेरा पूरा परिवार एकदम स्वस्थ और मज़े में होगा। और आज मैं शेयर करूँगी आप सभी से अपना छः बजे से आठ बजे तक का रूटीन और वो सारे काम शेयर करूँगी कि मैं इस बीच में क्या-क्या काम करती हूँ और कितनी असावधानी से और कितनी सतर्कता से और कितनी फास्टली सारे काम मैं निपटाती हूँ। और आज है बुधवार, तो हस्बैंड का आज रेस्ट रहता है, वो आज घर पर ही हैं। तो अभी ध्रुव और हस्बैंड सोए हुए हैं, तो मैं अपना काम शुरू कर रही हूँ। और मैंने नहा धो भी लिया है, पूजा भी मेरी हो गई है। पूजा करने के जस्ट बाद में ही मैंने मशीन लगा दिया था। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे अपना भी ध्यान रखती हूँ थोड़ा थोड़ा। मैं यहाँ पे अपना वार्म पानी पी रही हूँ। तो मैंने रात को भी, सुबह को भी पी लिया था और उसके बाद भी मुझे ना प्यास लग गई थी। तो रात में हम कुछ ऐसा खा लेते ना ऑयली वगैरह, तो हमें सुबह को प्यास लगती है। तो हम लोगों ने पराठे खाए थे, तो अभी मुझे बहुत प्यास लगा था। तो वहाँ कपड़े वॉश हो रहे हैं, तब तक मैंने सोचा कि जो मलाई रखी हुई है इसको मैं निकाल लेती हूँ, यानी घी निकाल लेती हूँ इसका। तो बहुत ही फास्टली मलाई का घी आ जाता है। देखिए इस ट्रिक से आ, कुछ नहीं करना है आपको, मलाई को बस इसमें ऐड कर लेना है मिक्सी जार में। और आपके पास मिक्सी जार नहीं है तो इस मलाई को आप सिर्फ ऐसे भी मतलब किसी बड़े बर्तन में डाल के अगर आप थोड़ी देर भी इसे चलाएंगे ना तो आपका माखन बहुत आसानी से आ जाएगा। और आपको किसी भी तरह का पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ना गर्म पानी ना ठंडा पानी। मैं बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से बता रही हूँ आप सभी को। और मलाई से ना दो गुना इसमें माखन आता है। बहुत बार मैंने आप सबको बता रखा है, लेकिन जितने मेरे प्यारे से नए व्यूवर्स आते हैं ना उनके लिए सब कुछ नया नया होता है, तो इसलिए मुझे दोबारा से बतानी पड़ती हैं ये सब चीज़ें। तो यहाँ देखिए मैंने माखन को आ, मलाई को मिक्सी जार में सिर्फ थोड़ा सा चलाया है और माखन इसमें आ गया है बहुत ही स्मार्टली। तो इसको बस कुछ नहीं करना है, मलाई में से जो पानी अभी निकलेगा ना माखन में से, सिर्फ चम्मच की मदद से मैं उसको निकाल दूँगी और जितनी भी माखन है उसको मैं एक साइड कर लूँगी। तो देखिए बस हल्का सा मैंने इसको घुमाया है और माखन इसमें पहले ही आ चुका था मिक्सी जार में ही, तो देख सकते हैं आप बहुत ही इजीली आ गया। और जितना मेरा मलाई था ना उससे दो गुना माखन आया है बहुत ही इजी तरीके से। और इतना ज़्यादा शॉर्टली ये काम हो जाता है ना, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो मलाई से माखन लाना ना सबसे बड़ी दिक्कत होती है विंटर में लेडीज़ों की। तो आप इस ट्रिक से अपने घरों में मक्खन निकाल सकती हैं और ढेर सारा घी बना के रख सकती हैं। तो डेढ़ लीटर दूध से मेरा पाँच दिन में इतना मलाई हो जाता है और इतना देखिए माखन भी निकल गया है। तो जब तक ये घी बनेगा तब तक आ, मैं अपने दूसरे काम निपटा लूँगी। तो जैसे ही मैंने घी बनने के लिए रखा तो गैस ख़त्म हो गई थी। तो मैंने जो छोटा वाला एक सिलेंडर इमरजेंसी के लिए रखा होता है घर में, उस पर मैंने घी बना लिया। और ध्रुव उठ चुका था और हस्बैंड गए थे अभी सिलेंडर लेने के लिए, तो पास में ही शॉप है, वहीं से वो लेकर आ जाएंगे। और देखिए घी बन गया था तो सिलेंडर भी आ चुका था। और सारी चीज़ें बारीकी से शूट नहीं कर पाती हूँ मैं, क्योंकि ब्लॉग बहुत लंबा हो जाता है। तो कुछ चीज़ें मैं आप सभी को बता के समझा देती हूँ। और सिलेंडर भी आ गया था और अभी मैं बनाने जा रही हूँ आज कड़ी चावल, क्योंकि आज हस्बैंड घर पर हैं तो आज मैं उनके फेवरेट खाना बनाऊँगी। उनको बहुत पसंद है कड़ी चावल, तो चटपटी और यम्मी मज़ेदार सी। और साथ में कुछ टिप्स भी बताऊँगी आप सभी को। तो यहाँ पे बेसन को मैंने छान लिया है और छानने के बाद मुझे इसमें दही ऐड करना है, तो दही को मैंने छान के ऐड किया है और शूट नहीं हो पाया, आ, कैमरा बंद था, मुझे पता ही नहीं चला। और जब मैंने आ, देखा तो वो कैमरा फिर मैंने आ, चालू किया तब जाके शूट हुआ। तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक ऐड नहीं करूँगी। और नमक अभी मैं ऐड नहीं करूँगी, नमक ऐड करूँगी तब जब इसमें अच्छे से बॉयल आ जाएगा। और इसमें ना मैं पानी ऐड करूँगी थोड़ा सा गर्म, जी हाँ ठंडा पानी नहीं डालूँगी, थोड़ा थोड़ा गर्म, ज़्यादा गर्म नहीं डालूँगी। तो ये मैंने पहले से ही करके रखा हुआ है। और आप ताज़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं, यानी जो टंकी का ताज़ा पानी आता है। तो मैंने हल्का सा उसको वार्म कर लिया है और जितना मुझे चाहिए होगा पानी उतना मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और देखिए मुझे ना थोड़ा सा हल्दी कम लग रहा था तो मैंने और डाल दिया। और कढ़ी में जितना हल्दी डालो उतना ही कम है, क्योंकि कढ़ी तो पीली ही अच्छी लगती है। और जब तक मेरी कढ़ी पकेगी यहाँ पे तब तक मैं और भी बहुत सारे काम कर लूँगी। तो आप स्मार्टली अपने घरों को ना, घर के कामों को इस तरह से मैनेज कर सकती हैं। और ध्रुव को जैकेट पहना दिया है मैंने, उसमें बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी इसको। और अभी इसकी तबीयत भी मुझे लग नहीं रहा कि ठीक है, तो अभी इसकी मेडिसिन और लानी पड़ेगी मुझे और डॉक्टर के पास इसे लेके जाना है। तो यहाँ पे ध्रुव कार्टून देख रहा है और पापा के पास नहीं रुकता है, कभी-कभी ये ज़िद करता है ऐसे ही। तो यहाँ पे मुझे दोनों काम एक साथ करने पड़ रहे हैं, क्योंकि कढ़ी को मैं रोक नहीं सकती, नहीं तो जो दही है वो <laughs> फट जाएगा कढ़ी का। तो मैं साथ साथ में ध्रुव को भी थोड़ा सा संभाल रही हूँ और यहाँ पे अपना कढ़ी है उसको भी कंटिन्यू चला रही हूँ, ताकि जो कढ़ी है वो फट ना जाए और फिर वो खाने में मज़ा नहीं आता है कढ़ी अगर उसका दही या लस्सी जो भी है अगर फट जाता है तो।
तो इसमें बॉयल आ चुका था और इसमें नमक ऐड कर दिया है मैंने और साथ ही साथ यहाँ पे अब आ गई हूँ मैं कपड़े डालने। तो ध्रुव अपने पापा के साथ है अभी नीचे और तब तक मैं सारे कपड़े डाल के जाऊँगी और धूप का कोई भी अंदाज़ा नहीं है कि धूप निकलेगी या नहीं, सिर्फ एक अंदाज़े से ही मैं डाल के जा रही हूँ कपड़े सारे। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा है यहाँ पे। तो इस तरह से अगर अप, अपने रोज़मर्रा के कामों में आप मल्टीटास्किंग को आज़माएंगी ना तो आप बहुत बहुत ज़्यादा एक फ्रीडम महसूस करेंगी बाद में जब आपके काम फिनिश हो जाएंगे और आपको सारा दिन काम करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अपने कामों को खुद से मैनेज कीजिए, किसी और पर डिपेंड होने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। और थोड़ी थोड़ी में आ, कामों में ना आप अपने हस्बैंड की, अपने बच्चों की हेल्प ले सकती हैं, इसमें कोई बुराई भी नहीं है। क्यों आ, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा है और ऐसा करना अच्छा भी होता है। वो भी सब उन लोगों को भी थोड़ा सा ये एहसास रहता है कि कितना ज़्यादा ठंड में और हम लोग सारा दिन लगे रहते हैं, तो ये सब चीज़ें होनी चाहिए हर किसी के घर में। तो यहाँ पे कढ़ी ना बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी थी, तकरीबन मैंने इसको 20 से 30 मिनट कुक कर लिया था। तब तक मेरे कपड़े सारे वॉश हो चुके थे, मैं डाल आई थी और जितना भी मशीन का इधर उधर का पानी था वो मैंने सारा पोंछ दिया था। और यहाँ पे मैंने कुछ आलू भी चॉप कर लिए थे इसी बीच में और ऑनियन चॉप कर लिया था, थोड़ा धनिया, थोड़ा जिंजर गार्लिक, सब चीज़ को मैंने तड़के के लिए भी यानी सारा सामान तैयार कर लिया है। और कढ़ी के लिए जो मैं पकौड़ा बनाऊंगी वो भी मैंने सारी तैयारी कर ली है। तो जितने में मेरी कढ़ी पकी इतने में देखिए कितने सारे काम हो गए। और साथ ही साथ यहाँ पे ना कुछ तेल ये बचा हुआ था तो सबसे पहले मैंने वो ऐड कर दिया है, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और डाल दिया है मैंने। और इसी में मैं आलू की पकौड़ी बनाऊंगी और उसके बाद कढ़ी के लिए कड़ा कढ़ी पकौड़ा <laughs> बनाऊंगी, सॉरी। तो मैं जल्दबाजी में थोड़ा सा वर्ड जो इधर से उधर हो जाते हैं तो प्लीज़ आप माइंड मत करना। और यहाँ पे जितने भी थोड़े थोड़े मसाले थे वो मैंने डाल दिए हैं, बस रेड चिली मैंने बहुत कम डाला है क्योंकि ध्रुव खाता है पकौड़ी तो मैं उसको जो मसालेदार खाना है वो कम ही देती हूँ। तो अच्छे से मैंने बैटर को मिक्स कर लिया है और देखिए करारी करारी पकौड़ी। और इसमें मैंने थोड़ा सा ना मक्के का आटा, चावल का आटा ऐड कर दिया है, इससे बहुत ही अच्छी क्रिस्पी पकौड़ी बनेगी। और एकम एक आलू जो है ना वो एकदम अलग अलग बन रहा है और मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है और ध्रुव को भी बहुत पसंद है इस तरह की पकौड़ी, एक एक आलू अलग अलग और करारा करारा। तो देख सकते हैं एक एक स्लाइसेस उठा के ध्रुव खाता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ पे गर्मा गर्म दोनों के लिए ब्रेकफास्ट में बना दी है पकौड़ी और साथ में बना दी है चाय। तो उसके बाद अभी मैं तैयारी कर रही हूँ यहाँ पे आ, पकोड़े के लिए। तो पकोड़े के लिए मैंने थोड़ा सा बेसन ले लिया है और इस बेसन में थोड़े थोड़े मसाले ऐड करूँगी और मसालों में डालूँगी रेड चिली और हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर और साथ में डालूँगी थोड़ा सा नमक। और आप चाहो तो इसमें ब्लैक सॉल्ट भी ऐड कर सकते हो। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना इसको अच्छे से फेंटना है।
और देखिए एक ट्रिक ये है कि जब भी आप पकोड़े के लिए बैटर तैयार करें तो उस बेसन को इतने अच्छे से आपको फेंटना है कि जब तक वो बेसन आपका फूलने ना लगे तब तक उसे फेंटना है। आपकी जो, आपका जो बेसन है वो किसी भी क्वालिटी का होगा तब भी पकोड़े बहुत ही बढ़िया बनेंगे और कढ़ी में जाके बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं और ना ही बिल्कुल टाइट होंगे। एकदम मीडियम और एकदम सॉफ्ट आपके पकोड़े बनेंगे और खाने में बहुत मज़ा आएगा। और दूसरा मेरा टिप ये है कि कुछ लोगों कुछ जो महिलाएँ होती हैं उनसे ना पकोड़ा बिल्कुल गोल नहीं बनता है। तो देखिए आप इस तरह से पकोड़े को छोड़ेंगी ना ऑयल में तो एकदम गोल बनेगा। यानी आपका जो अंगूठा है ना थंब, उसको आपको ऊपर रखना है और अपनी चारों फिंगर को नीचे रखना है और बीच में बैटर, और आपको अंगूठे से प्रेस करना है, नीचे की ओर पुश करना है पकोड़े को और फिर ऑयल में छोड़ना है। तो बिल्कुल गोल पकोड़ा बनेगा आपका और एकदम ज़बरदस्त मज़ेदार पकोड़ा बनेगा। देखिए बिल्कुल गोल गोल पकोड़ा बनता है। और अब बारी आती है कढ़ी को तड़का लगाने की। तो तड़के में मैंने डाल दिए हैं दो तेज पत्ते और साथ में डाला है जीरा और थोड़ा सा मेथी दाना ऐड कर दिया है साथ में, और थोड़ा सा इसमें चॉप करके मैंने लहसुन और प्याज ऐड कर दिया है। और करी पत्ते मेरे पास नहीं थे तो मैंने स्किप कर दिया, तो आप डाल भी सकते हो नहीं भी डाल सकते हो, आपकी चॉइस के ऊपर बात है। और करी पत्ते का जो मेरे हस्बैंड को है ना उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्किप ही करती हूँ। और पोहे वगैरह में भी बिल्कुल भी मैं करी पत्ता नहीं डालती हूँ। अब पहले मैं डालती थी तो हस्बैंड मना करते हैं, अब अब नहीं डालती हूँ। तो देखिए प्याज बहुत अच्छे से भुन गया है और कढ़ी में ना आपको अच्छी क्वांटिटी में प्याज ऐड करनी है ताकि आपकी कढ़ी खाने में मज़ेदार लगे और हर बाइट में आपको प्याज का टेस्ट आए। तो मैं कुछ प्याज और एक करी पत्ता देखिए तेज़ पत्ता बचा लेती हूँ इसमें, यानी ऊपर से गार्निश करूँगी बाद में। और इस कढ़ी में तड़के में मैंने कढ़ी को ऐड कर दिया है। और आप ना अगर तड़के को कढ़ी में ऐड करोगे तो उतना मज़ा नहीं आएगा खाने में जितना आपको इस ट्रिक में आएगा। जब भी आप कढ़ी या दाल बना रहे हो ना तो उसको इसी तरह से तड़का लगाइए, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है, बहुत मज़ेदार। तो ये भी एक टिप है, अगर आप जब भी दाल या कढ़ी बनाते हो ना तो तड़के को दाल में या कढ़ी में मत डालिए, यानी कढ़ी को और दाल को तड़के में ऐड कीजिए जलते हुए चूल्हे पे। उसके बाद देखिए उसको खाने का जो मज़ा है ना वो चार गुना बढ़ जाता है किसी भी रेसिपी को। और ऊपर से मैंने सारे पकोड़े ऐड कर दिए हैं। तो इन पकोड़ों को अभी मैं बस दस दस मिनट नहीं, सॉरी पाँच मिनट पकाऊंगी सिर्फ। और देखिए थोड़ी सी मैंने धनिया पत्ती ऐड कर दी है। तो धनिया पत्ती मैंने सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए ऐड की है क्योंकि हस्बैंड नहीं खाते हैं कढ़ी में धनिया बिल्कुल भी, और मेरे मायके में बहुत पसंद करते हैं धनिया। और जो कढ़ी है वो बिना धनिया की नहीं बनती है, बहुत मज़ेदार बनाते हैं वहाँ भी कढ़ी। तो इसको मैं और पका लूँगी अभी सिर्फ पाँच मिनट, यानी जो पकौड़े मैंने डाले हैं वो अच्छे से कड़ी को एब्जॉर्ब कर लें। और यहाँ ध्रुव को मैं आ गई हूँ दवाई देने के लिए, क्योंकि उसको हल्का फुल्का फीवर है, तो इसको मैं थोड़ा सा दवाई दे दूँगी। और बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा रहा है आजकल, बिल्कुल दवाई नहीं खाता है ये। और लास्ट टाइम जब इसे फीवर आया था तो इसने मांग मांग के दवाई पी थी, बट अभी बिल्कुल भी नहीं पीना चाह रहा है। और थोड़ा बहुत जो भी पीता है वो निकाल देता है, तो मेरे लिए ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है अगर ये दवाई ना पिए और फिर ऊपर से इसकी तबीयत ख़राब हो जाती है तो। और बच्चों के साथ कुछ भी इस तरह की हो, हो, होता है ना आ, आ, उनकी फ़ीवर को लेके या उनकी हेल्थ को लेके, तो माँ को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो अभी ध्रुव है अपने पापा के साथ, तो तब तक मैं यहाँ पे कर लूँगी अपनी क्लीनिंग। तो कढ़ी बना के रख दी है और साथ ही साथ चावल और रोटी बनाऊँगी तभी जब हम लोग खाएँगे। तो अभी टाइम हो रहा है तकरीबन यहाँ पे आठ बजने ही वाले हैं। तो हस्बैंड यहाँ पे कुछ अपना काम कर रहे हैं जो उन्हें थोड़ा बहुत करना होता है घर में रेस्ट वाले दिन, जिस दिन छुट्टी होती है तो उस दिन उनके दिन में घर के भी कुछ काम होते हैं और बाहर के भी, तो वो सारे काम वो निपटाते हैं। और मुझे भी थोड़ा सा हेल्प हो जाता है, हस्बैंड घर पे होते हैं तो ध्रुव के लिए। तो ध्रुव भी वहीं पे है उनके पास में ही, तब तक मैं अपना क्लीनिंग कर लूँगी। यानी सुबह जब हम आ, कामों से निपट जाते हैं ना, उसके बाद का क्लीनिंग है ये, और उसके बाद हम पूरा दिन फ्री हो जाते हैं। बस शाम को ही हमें थोड़े मोटे काम होते हैं। और इवनिंग रूटीन भी मैं आप सभी के साथ लेकर आऊँगी, बहुत ही मज़ेदार सा, साथ में कुछ टिप्स एंड ट्रिक भी शेयर करूँगी बढ़िया बढ़िया। और यहाँ पे ध्रुव अपने पापा को परेशान कर रहा था तो मैं उसको बुला रही थी, बट वो आ नहीं रहा था। तो जितने भी उसके टॉयज़ वगैरह होते हैं वो यहीं पे एक बास्केट में रखे हुए हैं सारे। और अभी दोनों चले गए हैं बाहर, और अब एक मुझे लंबा टाइम मिलेगा बहुत अच्छे से अपने घर को पूरा क्लीन करने का। और ये क्लीनिंग मेरी अर्ली मॉर्निंग के लिए भी होती है, सच पूछो तो। आ, जो मैं पोछा होता है शाम को इवनिंग में जो लगाती हूँ, या फिर दिन में बारह एक बजे के बाद जो भी मैं क्लीनिंग करती हूँ ना, वो मेरा अगले दिन का काम कर देता है। इस पोछे को मैं अच्छे से डीपली लगाती हूँ। और अर्ली मॉर्निंग में ना हाँ हमारा क्या होता है, बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, उतने अच्छे से हम घर को क्लीन नहीं कर पाते हैं। तो आप जितना भी क्लीनिंग है ना, बच्चों के स्कूल जाने के बाद या फिर आपके पास छोटे बच्चे हैं तो उनके कामों से निपटने के बाद आप एक अच्छे से अपने घर को पूरा क्लीन कीजिए। ये क्लीनिंग आपकी दो चार दिन आराम से चलेगी और उसके बाद आप एक डीप क्लीनिंग हर हफ्ते में अपने घर को दे सकते हो। तो कढ़ी बनाने के बाद बहुत सारे बर्तन हो गए थे धुलने के लिए, तो मैंने वो बर्तन भी साफ़ करके रख दिए थे एक बास्केट में, तब तक उनका पानी निकल रहा था। और साथ साथ में पोछा भी लगा रही थी, तो बर्तन भी मैंने लगा दिए हैं साथ में ही, क्योंकि छोटे बच्चे जब होते हैं तो उनका कोई पता नहीं होता कब वो परेशान करने लग जाएं। तो मुझे जितना भी मौका मिलता है वो मैं एकदम से सारे काम फिनिश कर लेती हूँ। और पहले से ही अगर हम सेट करके रखते हैं ना कामों को कि हमें कितने टाइम में कौन सा काम करना है, और इस बीच में बिल्कुल भी कोई भी किसी तरह का मिसअंडरस्टैंडिंग मत कीजिए। यानी आप थोड़ा बहुत जैसे फ़ोन में लग जाते हो बार बार, मेरी बहुत गंदी आदत थी ये, तो अभी मैंने थोड़ा सा इस आदत को बदलने की कोशिश की है। और किन किन हैबिट्स को मैंने बदला है अभी वो भी मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी और मुझे बदल, उन हैबिटों को बदलने से कितने ज़्यादा बेनिफिट हुए क्या क्या मैंने उन चीज़ों में बदलाव करके एक अच्छे से अपने आप को मोटिवेट किया, वो सब मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी और आप सबको बहुत ज़्यादा हेल्प भी होगा। तो हस्बैंड आ चुके थे और अभी हम लोग कर रहे हैं लंच। तो आज के लंच में है कड़ी चावल और चपाती और गर्मा गर्म घी वाली। तो आज का मेरा ब्लॉग आप सभी को कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसी तरह के मज़ेदार ब्लॉग देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप सभी के सपोर्ट से आ, मेरे अठारह सौ सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। बहुत ही खुशी की बात है मेरे लिए, मुझे बहुत बहुत खुशी हो रही है, मेरी फैमिली बढ़ रही है तो। और कोई भी आप आप सभी को मुझसे किसी तरह का सवाल होता है तो आप ज़रूर कमेंट कर करिए। और जितने भी आ, मेरे चैनल पर नए जुड़ रहे हैं तो उन सभी के लिए आ, मैं ये कहूँगी कि आप सभी को मुझसे कुछ भी पूछना है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका कमेंट का बखूबी जवाब दूँगी। तो और आपको किसी भी रिक्वायरमेंट पे या मुझसे ब्लॉग चाहिए तो वो भी आप ज़रूर बताइएगा। और बस लंच करने के बाद यहाँ पे ध्रुव के साथ मैं टाइम स्पेंड कर रही हूँ और हस्बैंड जा चुके हैं बाहर। तो यहाँ ध्रुव के साथ भी मुझे टाइम स्पेंड करना बहुत ज़रूरी होता है। और इसने जैकेट पूरा गंदा कर लिया था तो आज मैंने इसके लिए ये नया जैकेट निकाला है। और निकालने के बाद ये बहुत ज़्यादा हरकत कर रहा है जैकेट पहन के। और इसकी हल्की सी पूँछ बनी हुई है पीछे को ना जैकेट की, तो और ज़्यादा मस्ती कर रहा है। सब लोग इसको देख देख के चिढ़ा रहे थे, बहुत अच्छा लग रहा था। तो चलिए मिलूँगी आप सबसे कल के ब्लॉग में अच्छी सी टॉपिक के साथ, अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, एंजॉय योरसेल्फ।